ICC T twenty world cup 2024 में लीग राउंड में आखिरकार पाकिस्तान को पहली जीत नसीब हो गई। बाबर आजम की कप्तानी में पाकिस्तान ने अमेरिका और भारत के खिलाफ मैच गंवाए और फिर जाकर टीम को कनाडा के खिलाफ सात विकेट से जीत मिली। पाकिस्तान की इस जीत के मायने बहुत ज्यादा है, क्योंकि यह मैच पाकिस्तान के लिए करो या मरो वाला था। अगर पाकिस्तान यह मैच गंवाता तो सुपर एट की दौड़ से आउट हो जाता। मैच न्यूयॉर्क के Nassau County International Cricket Stadium मैदान पर 11 जून को खेला गया। पाकिस्तान की ओर से मोहम्मद रिजवान ने तिरपन गेंदों पर तिरपन रन बनाए और टीम को जीत दिलाकर ही लौटे। रिजवान ने इस पारी के साथ टीम इंडिया के दिग्गज विकेटकीपर रहे और पूर्व कप्तान एम एस धोनी को एक खास मामले में पीछे छोड़ दिया और एक अन्य मामले में उन्होंने टीम इंडिया के मौजूदा कप्तान रोहित शर्मा की बराबरी कर ली। Top of form, bottom of form, ICC T twenty world cup के इतिहास में विकेटकीपर बैटर के तौर पर सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में रिजवान ने धोनी के साथ-साथ अपने हमवतन कामरान अकमल को भी पीछे छोड़ दिया है। इस लिस्ट में टॉप पर इंग्लैंड के जॉस बटलर हैं, जिन्होंने 801 रन बनाए हैं। दूसरे नंबर पर श्रीलंका के पूर्व कप्तान कुमार संगकारा हैं। इस लिस्ट में अब तीसरे नंबर पर मोहम्मद रिजवान आ गए हैं। कनाडा के खिलाफ मैच के बाद रिजवान के खाते में कुल 540 रन हो गए। धोनी इस लिस्ट में चौथे नंबर पर खिसक गए हैं, जिन्होंने पाँच सौ उनतीस रन बनाए हैं। कामरान अकमल के नाम इस मामले में 524 रन हैं।